भारत और वेस्ट अंडीज के 22-30-20 मैच दिवाली से एक दिन पहले यानि आज लखनवू के इकाना इस्टेडिया में खिला जाएगा जिहां आपको बता दें कि लखनवू वासियों की तमना पूरी हो गई है क्योंकि आज 24 साल बाद कोई मैच लखनवू में खिला जाएगा क्योंकि अब तक 1994 के बाद कोई भी अंतरराष्टे मैच लखनवू में नहीं हो था सभी उत्तरप्रदेश में होने वाले मैच कानपूर में होते थे ऐसे में नए और श्रांदार बने इकाने स्टेडियम में जब आज भारत वेस्टेंडीज के खिलाफ उतरेगी तो दिवाली से पहले की जीत होगी या थियासी क्योंकि 24 साल बाद अगर जहां पे मिलेगी भ दिवाले पे आपको बता दें कि भारत और वेस्टेंडीज के भी जो पहला टीटेंटी मैच वा था उसमें भारत ने जीत तो दर्ज की थी लेकिन भारत के चार टॉप ओडर बल्लेबाज फुस्त हो गए थे जिसके चलते अब देखना ये है कि क्या दूसरे टीटेंटी मै मैच में भारती टीम के बल्लेबाजी कैसे होती है आपको बता दी आज अगर भारत मैच जीता है तो सिरीज भी अपने नाम करेगा तो कहा जा सकता है कि दिवाली गिफ्ट दे सकता है भारत आज वेस्टेंडीज को राके सिरीज के रूप में